How To Fix GEO Outgoing Call Not Ogoing Problem तो दोस्तों यदि आपका भी GEO SIM में Outgoing Call का Problem आ रहा है Outgoing Call जो है वो बिल्कुल काम नहीं कर रहा है Call ended बताता है या फिर Busy या फिर जो भी बताता है Outgoing से Related आपका जितना भी Problem आ रहा है आपकी GEO SIM में इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप उसे sort out कर सकती हो कैसे आप उसे fix कर सकती हो तो दोस्तों वीडियो को last तक जरूर देखेगा वीडियो के अंद तक आपका problem जो है वो solve हो जाएगा guarantee के साथ मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे मैं आपको कम से कम 5 या 6 settings बताऊंगा जिसके मदद से आपका problem definitely solve होगा तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूँ कि इस वीडियो के एक like अभी के अभी कर दीजेगा साथ ही साथ यदि आप online पैसे कमाना चाहते हैं से आप जो है निकाल लीजे रिमूफ कर लीजे सीम रिमूफ करने के बाद में आप उसे फिर से आप इंसर्ट कर लीजेगा सिम को गुसा दीजे गुसाने के बाद में अपना मोबाइल को स्विच अन करके एरप्लेन मोड को ओफ कर दीजे ठीक है उसके बाद में आप एक बार चेक करके देखिए कि आपका आउटगोइंग कोल काम कर रहा है कि नहीं ठीक है कभी कभी दोस्तों यह करने के बाद में 50% प्रॉब्लम जो है मोबाइल का सोल्फ हो जाता ह सिम से रिगार्डिंग ठीक है यह से इससे आपका काम कर जाता है सही बाते काम नहीं करता है कोई दिकत नहीं है आगे आपको क्या करना है मैं बताओंगा यहां पर आपको सेटिंग पर आने के बाद में डोल सिम और सेलूलर नेट्रोक आपको शो कर रहा होगा या फिर आप पर आपको जाना है career setting पर ठीक है आपको शायद career call setting आपको शोगा तो यहां पर automatic search या फिर automatic select आपको आएगा इसे आपको बंद कर देना है चलिए हम इसे बंद कर देते तो दोस्तों यह बंद करने का क्या मतलब होता है कि अभी यहां पर जो है network कम होने के वज़ए से या फिर network शोनी होने के वज़ए इससे outgoing problem आपको आरा है तो किसमें आपको यह करना है ठीक है यहदि आपका network वाग़रा सही है तो कोई दिकत नहीं है आपको यहां पर यहांपर select करकी किजे स Argentina के अपि सपयाक जिसमें आपका प्राबलम होता है कि यह कहर राइन के बाद में आपको प्राइव नहीं उताएक आपको बनागा चलिए उसके उसके बाद में दोस्तो अभी आपको क्या करना है अभी आपको जो है बहुत important settings है यहा पर देखिया हर mobile में ये settings शायद आपको ना देखने के लिए मिले तो दोस्तो आपको क्या करना है यदिशनल setting में जाना है या फिर आपके मुबाल में more setting आपको शो होगा उसके बाद में आपको backup and reset पर जाना है ठीक है दोस्तो location थोरा बहुत इदर उदर हो सकता है मैं जो आपको यह आपी दिखा रहा हूँ आपके मुबाल में शायद location इदर उदर हो सकता है तो आप manage कर लिजेगा reset to factory setting पर चले जाएए अभी यहां पर आपको reset system setting only दिखाए दे रहा है यानि कि यह करने के बाद में क्या होता है कि यह हमने अपना network में कुछ छेड़खानी करके रखा है setting उलट पुलट करके रखा है तो क्या होता है कि यह company का जो default setting होता है उसी में यह set हो जाएगा तो आपने यह दिखाए आपका setting में कुछ भी problem होके रखा है चेड़खानी होके रखा है तो तब क्या होता है कि default setting बन जाएगा और आपका सारा network setting भी आपका reset हो जाएगा तो वह case में आपका outgoing call का problem भी solve हो जाएगा तो आपको simply क्लिक करना है आपका password है तो यह आपको password भर देना है उसके बाद में यहाँ पर reset system setting पर click करने के बाद में आपका सारा system reset हो जाएगा इससे दोस्तों आपका data अगेरा बिलकुल भी नही दोस्तों यह दि आपको अपनी mobile में यह reset system setting खर नहीं हो रहा है आपके mobile में यह feature नहीं दिया गया तो आपको कोई दिकट नहीं है आपको call setting जो है आपको reset करना होगा वो case में ठीक है? call setting में आपको चले जाना है सबसे पहले setting में चले जाएए और आपको app management में जाना है app management में जाने के बाद में दोस्तो यहां से हमें अपना call setting जो ही reset करना होगा ठीक है तो चलिए हम चलते हैं अपने call settings में उसके लिए दोस्तों यहां पे आपको all application select कर लेना है उसके बाद में यहां पर call management में आपको जाना है या फिर आपको call का option दिखाए देगा basically आपको यहां पर logo जो दिखाए देरा dial button का इसको देखके आपको पेचान लेना है कि कौन सा setting में हम जा रहे है ठीक है जैसके में नहीं आपको location इधर उदर हो सकता है सबसे पहले आपको इसे force stop कर देना है force stop कर दीजिएगा उसके बाद में back आई है storage usage पे चले जाईए clear data में click करके इसे clear कर दीजिए यह clear करने के बाद में दोस्तो बेक आना है आपको बेग आने के बाद में दोस्तों अपना mobile को एक बार restart कर लेना है, restart करने के बाद में आप अपना outgoing call चेक कीजेगा, किसी को भी call करके चेक कीजेगा, आपका problem solve होके रहेगा, ठीक है, यदि दोस्तों इससे भी नहीं होता है, अभी final option क्या है, final option आपके पास दो है, ठीक है, एक इससी वज़े से हमें problem आ सकता है, यदि आपको यह अपडेट शो कर रहा है, तो update कर लिजी, update करने के बाद में आपका problem definitely solve हो जाएगा, यदि दोस्तों फिर भी आपको call का problem आ रहा है, तब आप last क्या उपाई कर सकते हैं, अपना telecom company को, अपना sim company को, आप call कीजे customer care को, और होंगे और कैसे fix करना है, आप fix कर चुके होंगे, उमीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आओगा, thanks for watching.